लीजिए सुनिए बंकिम चंद्र चटर्जी के लिखे उपन्यास, आनंद मठ के तीसरे खंड के दूसरे परिच्छेद को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। उन दिनों कंपनी के अनेक रेशम की कोठियाँ थीं। ऐसी ही एक कोठी शिवग्राम में भी थी। डनवर्थ साहब उस कोठी के मालिक थे। उस समय इन कोठियों की रक्षा का बड़ा अच्छा बंदोबस्त था। इसी से डनवर्थ साहब किसी तरह अपनी जान बचा सके, पर उन्हें अपने बाल बच्चों को कलकत्ते भेज देना पड़ा। सबको भेजकर वे आप संतानों के उपद्रव सह रहे थे। इसी समय कप्तान टॉमस साहब अपनी कुछ फौज के साथ वहाँ पहुँचे। इस समय संतानों का उत्साह देखकर बहुत से चोर चाई तथा डोर चमार और भुइया नीच जाति वाले बेफिक्री के साथ लूट खसोट मचाने लगे थे। इन लोगों ने टॉमस साहब की रसद पर भी छापा मारा। कप्तान साहब की फौज के लिए गाड़ियों पर बहुत उम्दा घी, मैदा, मुर्गी और चावल आदि चीज़ें लदी जा रही थी। ये देखकर डोम चमारों के मुँह में पानी भर आया। उन्होंने गाड़ी पर हमला कर दिया। परंतु कप्तान टॉमस के सिपाहियों के हाथ में जो बंदूकें थीं, उन्हीं के कुंदे की मार से वे भाग गए। कप्तान टॉमस ने कलकत्ते रिपोर्ट भेजी कि आज मैंने एक सौ सत्तावन सिपाहियों के ही सहारे चौदह हज़ार सात सौ विद्रोहियों को परास्त कर डाला है। विद्रोहियों में दो हज़ार एक सौ तिरपन आदमी मरे, एक हज़ार दो सौ तिरपन घायल हुए और सात कैद कर लिए गए हैं। पर केवल यही अंतिम बात रिपोर्ट भर में सच्ची थी। कप्तान टॉमस अपने मन में ऐसा समझकर मानो उन्होंने केनहिम या रसवाक की सी कोई बड़ी भारी लड़ाई ही जीती है, घमंड से अकड़े हुए मूछों पर ताव देते हुए निर्भय इधर उधर घूमने लगे। साथ ही डनवर्थ साहब को उपदेश भी देने लगे कि अब क्या डर है। अब अपने बाल बच्चों को कलकत्ते से यहीं ले आओ। विद्रोह का तो मैंने अंत ही कर दिया। डनवर्थ साहब ने कहा, अच्छी बात है, आप यहाँ दस दिन और ठहर जाइए, देश थोड़ा और स्थिर हो जाए, तब मैं अपने पुत्र आदि को बुलवा लूँगा। डनवर्थ साहब ने बहुत सी मुर्गियाँ और भेड़ें पाल रखी थीं। उनके यहाँ का पनीर भी अच्छा होता था। तरह तरह की जंगली चिड़ियों का मांस उनके भोजनालय की शोभा बढ़ाया करता था। इधर लंबी दाढ़ी वाला बावर्ची भी मानो द्रौपदी का ही अवतार था, इसलिए कप्तान टॉमस बड़ी बेतकल्लुफी के साथ वहीं रहने लगे। इधर तो भवानंद मन ही मन दांत पीस रहे थे। वे यही सोच रहे थे कि कब टॉमस साहब का सिर काटकर द्वितीय सम्रारी की उपाधि धारण कर लूँ। अंग्रेज़ लोग भारतवर्ष की भलाई करने आए हैं। उस समय संतानों की समझ में ये बात नहीं आती थी। समझते भी कैसे? कप्तान टॉमस के समान अंग्रेज़ भी इस बात को नहीं जानते थे। उस समय ये बात विधाता के मन में ही छिपी हुई थी। भवानंद सोच रहे थे, एक दिन इन असुरों का सर्वनाश करूँगा। सबको जमा होकर यहाँ चले आने दो, बस उनकी जरा सी असावधानी देखते ही उन पर टूट पड़ूँगा। अभी जरा दूर ही दूर रहने का काम है।
इसलिए वे अपने दलबल समेत दूर ही दूर रहे। कप्तान टॉमस निष्कंटक होकर द्रौपदी के गुणों की बानगी लेने लगे। साहब बहादुर को शिकार का बड़ा शौक था, इसलिए वे कभी कभी शिवग्राम के पास वाले जंगल में शिकार खेलने के लिए जाया करते थे। एक दिन टॉमस साहब डनवर्थ साहब के साथ घोड़े पर सवार हो कई एक शिकारियों के साथ शिकार खेलने निकले। ये तो कहना ही व्यर्थ है कि टॉमस साहब बड़े भारी साहसी और बलवीर में अंग्रेजों में भी अद्वितीय थे। वो घना जंगल बाघों, भैंसों और भालुओं से भरा होने के कारण बड़ा भयावह था, इसलिए कुछ दूर आने पर शिकारियों ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। वे बोले, बस आगे भीतर जाने का रास्ता नहीं है, हम लोग तो अब आगे नहीं जा सकते। एक बार डनवर्थ साहब इसी जंगल में एक भयानक शेर के पंजे में पड़ते पड़ते बच गए थे, इसलिए उन्होंने भी आगे जाना स्वीकार नहीं किया। सबकी इच्छा लौटने की ही थी। कप्तान टॉमस ने कहा, तुम लोग ना जाओगे तो लौट जाओ, पर मैं तो अब नहीं लौटता। ये कह कप्तान साहब उस घोर जंगल में पहुंच पड़े। सचमुच उस जंगल में रास्ता नहीं था, घोड़ा आगे न बढ़ सका, पर साहब घोड़े को छोड़ कंधे पर बंदूक लिए अकेले ही आगे बढ़े। वे घुसे तो बाघ की खोज में थे, पर खोजते खोजते हैरान हो गए, तो भी कहीं बाघ न दिखाई दिया। उसके बदले उन्होंने देखा कि एक बड़े भारी पेड़ के नीचे खिले हुए फलों वाली लताओं और छोटे छोटे पौधों के बीच में न जाने कौन बैठा है। वो एक नवीन संन्यासी था, जिसके रूप से वो सारा जंगल उज्ज्वल हो रहा था। खिले हुए फूल मानो उसके स्वर्गीय शरीर के संपर्क से और भी अधिक सुगंधमय हो गए थे। कप्तान साहब भौचक से हो रहे, पर तुरंत ही क्रोध आ गया। वे हिंदुस्तानी बोली विचित्र तरह से बोलते थे। उन्होंने पूछा, तुम कौन है? सन्यासी ने कहा, मैं सन्यासी हूं। कप्तान ने पूछा, तुम बागी है? सन्यासी, ये किस जानवर का नाम है? कप्तान, हम तुमको गोली मार देगा। सन्यासी, मार दो। कप्तान मन ही मन विचार कर रहे थे कि गोली मारूं या ना मारूं, कि इतने में सन्यासी ने बिजली की तरह तड़प कर साहब के हाथ की बंदूक छीन ली। इसके बाद सन्यासी ने अपना रक्षावरण चर्म खोलकर फेंक दिया और एक ही झटके में जटा भी हटाकर दूर कर दी। कप्तान टॉमस ने देखा कि एक अपूर्व सुंदरी सामने खड़ी है। सुंदरी ने हंसते हंसते कहा, साहब, मैं स्त्री हूं, मैं किसी को मारती नहीं। मैं तुमसे पूछती हूं कि हिंदू मुसलमानों में जब झगड़ा होता है, तुम लोग क्यों बीच में कूदते हो? अपने घर चले जाओ। साहब, तुम कौन है? शांति, देखते तो हो कि मैं एक सन्यासिनी हूं। तुम जिनके साथ लड़ाई करने आए हो उन्हीं में से किसी एक की पत्नी हूं। साहब, तुम हमारा घर पर चलेगा। शांति, क्या तुम्हारी रखेल होकर? साहब, औरत का माफिक रहना, लेकिन शादी नहीं होगा।
शांति। अच्छा मैं भी तुमसे एक बात पूछती हूँ। हमारे घर पर पहले एक बंदर था, पर हाल में वो मर गया। उसका पिंजरा खाली पड़ा है। क्या तुम उस पिंजरे को आबाद करने चलोगे? मैं तुम्हारी कमर में भी सांकल बाँध दूँगी। हमारे बगीचे में खूब मीठे केले फलते हैं, उन्हें भरपेट खाया करना। साहब, तुम बड़ा बहादुर औरत है। तुम्हारा शाहत देखकर हम बहुत खुशी हुआ। तुम हमारा घर पर चलो। तुम्हारा खाबिंड तो लड़ाई में मारा ही जाएगा, फिर तुम क्या करेगा? शांति। अच्छा तो हम लोग अभी से आपस में एक बात तय कर रखें। युद्ध तो दो चार दिन में होगा ही। यदि उस लड़ाई में तुम जीतोगे और मैं जीती बचूँगी तो तुम्हारी रखेली होकर रहूँगी। पर कहीं हमारी जीत हुई तो तुम हमारे घर आकर बंदर बनकर पिंजरे में रहोगे और केले खाया करोगे ना? साहब, केला उम्दा चीज़ है, इस वक्त तुम्हारे पास है। शांति, ले जा अपनी बंदूक, ऐसी जंगली जाति से बातें करनी भी बेवकूफ़ी है। ये कह बंदूक फेंक कर शांति हंसती हुई चली गई। अभी आप सुन रहे थे बंकिम चंद्र चटर्जी के लिखे उपन्यास, आनंद मठ के तीसरे खंड के दूसरे परिच्छेद को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।